करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है पेज टेन का क्वेश्चन नंबर वन है a solution of substance X is used for whitewashing. पूछा है आपसे, कहा है कि एक सब्सटेंस एक्स है जो कि whitewashing में यूज़ किया जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा है नेम द सब्सटेंस एक्स, आपको सब्सटेंस एक्स का नाम लिखना है। आपने जब कॉम्बिनेशन रिएक्शन पढ़ी थी तो उसमें आपने देखा था कौन सा सब्सटेंस है जो कि whitewashing में यूज़ किया जाता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखो यहाँ पर कौन सा वो सब्सटेंस है, राइट। और उसका फार्मूला भी लिखना है, एंड राइट इट्स फार्मूला, उसका फार्मूला भी लिखना है और साथ में तुमको उसका केमिकल नेम भी पता होना चाहिए। अब यहाँ पर कई बच्चे कंफ्यूज करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर कंफ्यूजन आपको नहीं रखना है। सिंपली आपको पता है कि जो आपने रिएक्शन देखी है और वाइट वॉश में जो यूज़ किया जाता है, यानी आपको बेसिक सब्सटेंस देखना है। बेसिक सब्सटेंस क्या था? क्विक लाइम, जो कि था कैल्शियम ऑक्साइड। फिर इसने क्या किया था, इसका फार्मूला क्या है, आप लिखोगे आंसर किस तरह से लिख रहे हैं आपको यहाँ पर आंसर आप लिखोगे, पहले आप लिख दोगे क्विक लाइम, क्योंकि नेम द सब्सटेंस एक्स है तो लिखोगे एक्स के आपका क्विक लाइम है, ठीक है। और इसका जो केमिकल formula है वो केमिकल नेम है वो क्या है आपका, कैल्शियम ऑक्साइड, राइट। फिर पूछा है इट्स formula, formula है इसका सी ए ओ, एक्स का formula क्या है आपका सी ए ओ। तो ये आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, राइट। ऐसे ही करना है क्वेश्चन, ठीक है। फिर लिखा है आपसे, पूछा है write the reaction of the substance X named in above with water. तो आपने ये रिएक्शन भी देखी थी कि कैल्शियम ऑक्साइड ने कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, जब वाटर से रिएक्शन किया था तो स्लेक्ड लाइम बना था जो कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, और ये बहुत ही हीट इवॉल्व होती है। आपको ध्यान होगा कि एक बीकर है उसमें टच कर रहा है तो ये हीट इवॉल्व हो रही है, ये मीन्स हॉट हो रहा है बीकर, जो बताता है कि रिएक्शन एक्सोथर्मिक भी है, राइट। रिएक्शन को हम बैलेंस कर लेते हैं, यहाँ पर ऑलरेडी बैलेंस है, यदि तुम देखोगे देखो कैल्शियम हो गया वन, वन दोनों साइड, राइट, ऑक्सीजन हो गया वन और वन टू, और ये टू दोनों साइड आपका एल एच एस और आर एच एस टू हो गया, हाइड्रोजन भी आपका टू और टू, यानी कि रिएक्शन ऑलरेडी बैलेंस है, आपको दोबारा नहीं करना है इसमें कुछ। तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। आई होप अच्छा समझा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.